हेलो एवरीवन, एक नई वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड, यदि आपका खाता bank of baroda में है और आपके खाते से आपका जो aadhar card है वो लिंक नहीं है या फिर लिंक है लेकिन ट्रांजैक्शन के लिए लिंक नहीं, यानी ट्रांजैक्शन नहीं होता है, तो आप कैसे अपने खाते से अपने aadhar card को अपने मोबाइल के ज़रिए घर बैठे कैसे लिंक कर सकते हैं, हम आपको इस वीडियो में पूरा प्रोसेस बताएंगे, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस, सबसे पहले आपको अपना जो bob world application है इसको ओपन कर लीजिए। तो इसको ओपन कीजिए, उसके बाद इसमें जो लॉगिन पिन होता है उसको डाल दीजिए, क्योंकि दोस्तों आप bob world application के ज़रिए बहुत आसानी से जो है अपने aadhar card को अपने bank से लिंक कर पाएंगे। तो यहाँ पर जैसे आप इसे ओपन करेंगे तो इंटरफेस कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। नीचे आप देखेंगे कि मोर का एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर ढेर सारा ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर देखिए कि रिक्वेस्ट सर्विस का ऑप्शन देखने को आपको मिल रहा है, तो आप सिंपली रिक्वेस्ट सर्विस के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर आपको ढेर सारा ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो आपको क्या करना, सबसे नीचे आ जाना है। सबसे नीचे में आप यहाँ देखेंगे, यहाँ पर aadhar अपडेट का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। तो सिंपली आपको aadhar अपडेट वाले इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर इस प्रकार से अगला पेज खुल जाएगा। अब यहाँ पर देख रहे हैं आप, सबसे ऊपर यहाँ पर इंफॉर्मेशन लिखा हुआ दिख रहा है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि यहाँ पर कुछ टर्म्स एंड कंडीशन बताई गई हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपना aadhar card अपने साथ रखना है। उसके बाद आपको ध्यान रखना है कि आपका जो aadhar card से मोबाइल नंबर लिंक है और आपके खाते से यानी bank खाते से जो मोबाइल नंबर लिंक है उसको भी यहाँ पर साथ में लेना है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पर देखिए नीचे सिलेक्ट अकाउंट का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक कर दीजिए, आपका अकाउंट नंबर शो हो जाएगा। तो यहाँ से अपने अकाउंट नंबर पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद सीडिंग टाइप का ऑप्शन दिखेगा, तो इस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर तीन ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है, यहाँ पर पहले ऑप्शन पर अगर आप क्लिक करते हैं तो आपका जो aadhar नंबर है वो आपके खाते से लिंक होगा सिर्फ ट्रांजैक्शन के लिए, यानी कि आप अपने पैसे को कहीं पर ट्रांजैक्शन कर सकते हैं aadhar card के ज़रिए, या फिर आप अपने खाते से aadhar card के ज़रिए पैसा निकाल सकते हैं। उसके बाद जो दूसरा वाला ऑप्शन है ये वाला, इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो आपका जो आपके खाते से बैलेंस ट्रांजैक्शन भी होगा या और उसके बाद निकलेगा भी, कहीं पर आप aadhar card से पैसा भी निकाल पाएंगे। और साथ ही साथ जैसे सरकारी किसी सरकारी योजना के द्वारा अगर आपके खाते में पैसा आना होगा तो वो भी आ जाएगा। और अगर आप तीसरे पर क्लिक करेंगे तो आपके खाते से बैलेंस जो है निकलेगा नहीं, ट्रांजैक्शन वगैरह कुछ नहीं होगा, सिर्फ आपके खाते से जो aadhar card है वो लिंक हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है आपको अच्छा सबसे ठीक रहेगा कि आप जो है बीच जो बीच में ऑप्शन है उस पर क्लिक कीजिए।
इस पर क्लिक करने से आपके खाते में पैसा भी आएगा, ट्रांसफ़र भी होगा, उसके बाद आप aadhar card से पैसे भी निकाल पाएंगे। उसके बाद यहाँ आधार नंबर का ऑप्शन दिख रहा है, तो यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर एंटर कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आधार नंबर हमने एंटर कर दिया, फिर उसके बाद नीचे फिर से कंफर्म करने को बता रहा है, तो फिर से आप अपना आधार नंबर यहाँ एंटर कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर जो चेक बॉक्स दिख रहा है इस पर क्लिक कर दीजिए, इसकी टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लीजिए। उसके बाद जनरेट ओटीपी पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे आप जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके आधार कार्ड से लिंक जो मोबाइल नंबर होगा उस पर एक ओटीपी चला जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल करना है, तो मैं यहाँ पर उस ओटीपी को एंटर कर दे रहा हूँ। ओटीपी एंटर करने के बाद फ्रेंड यहाँ पर देखिए वेरीफाई का जो ऑप्शन नीचे दिख रहा है, आपको वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी सारी डिटेल देखने को मिल जाएगी, जैसे आधार नंबर, नाम वगैरह, आधार कार्ड में जो नाम है, डेट ऑफ बर्थ वगैरह, आपका सारी चीज़ यहाँ पर एड्रेस वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें एक बार आप चेक कर लीजिए, देख लीजिए। उसके बाद आपको नीचे जो कंटिन्यू कन्फर्म का ऑप्शन है इस पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप कन्फर्म पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एंटर ट्रांजैक्शन पिन का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर आप अपना एम पिन डाल दीजिए, जो ट्रांसफ़र बैलेंस ट्रांसफ़र करने वाला पिन होता है। जैसे आप पिन डालेंगे उसके बाद यहाँ पर देखिए इस प्रकार से आधार अपडेट सक्सेसफुल लिखकर आ जाएगा। यहाँ पर आपको कस्टमर आईडी देखने को मिलेगी, अकाउंट नंबर, सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। उसके बाद डन पर क्लिक कर दीजिए। अब आपका जो आधार कार्ड है वो आपके bank खाते से लिंक हो जाएगा। तुरंत ये नहीं तुरंत लिंक हो जाएगा, आपका एक हफ्ते तक अंदर जो है लगभग लिंक हो जाएगा। तो ये जो सबसे पहले bank में जाएगा, वहाँ पर जो है वेरीफाई करेंगे, चेक करेंगे, उसके बाद जो है लिंक हो जाएगा। अब आपका जो आधार कार्ड है आपके खाते से लिंक है कि नहीं, इसका स्टेटस चेक करने के लिए आपको आधार कार्ड की जो ऑफिशियल वेबसाइट है UIDAI, इस पर आना होगा। इस पर आने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आधार सर्विस का, तो इस पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कई ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ नीचे आपको आने के बाद यहाँ पर देखने को मिलेगा आधार लिंकिंग स्टेटस, इस पर क्लिक करके आप अपना आधार नंबर, मोबाइल नंबर डाल करके यहाँ से जो है एक ओटीपी के एरिया चेक कर सकते हैं कि आपके आधार कार्ड जो है, आपका आधार कार्ड वो आपके bank खाते से लिंक है या फिर नहीं लिंक हुआ है।